हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ शेयर करेंगे chat aloo ki recipe. तो फ्रेंड्स, इसके लिए कुछ नहीं करना है, ये बहुत ही आसान सी रेसिपी है। तो आप आलू ले लीजिए अपने फैमिली मेम्बर के हिसाब से। तो ये मैंने आलू को उबाल लिए हैं और ठंडे कर लिए हैं। ये आलू हमारे ठंडे हो चुके हैं। तो अब हम इनको एक एक करके अच्छे से छील लेंगे, इनका छिलका उतार लेंगे। तो आलू बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, नहीं तो आलू हमारे सारे फूट जाएंगे। तो हम थोड़ा सा कम आलू पकाएंगे। तो ये हम एक एक करके सारे आलू छील लेंगे और छीलने के बाद हम इसके छोटे छोटे से पीस बनाकर तैयार कर लेंगे। बराबर आकार के हम पीस काट लेंगे। तो जब हम बराबर आकार के पीस काटेंगे तो ये सब्ज़ी हमारी खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी, स्वादिष्ट लगेगी और देखने में भी अच्छी लगेगी। तो इसलिए हमें बराबर पीस करने हैं। तो ये हमने सारे आलू के बराबर पीस काट लिए हैं। हमें गोल पीस काटना है, ना कि लंबा। तो लंबे पीस हम नहीं काटेंगे, हमें गोल पीस काटने हैं। तो ये हमने सारे आलू काट लिए हैं गोल पीस में। और अब हम छौंकने के लिए लेंगे धनिया। तो ये हमारी खड़ी धनिया है, सूखी वाली। तो इसको हमने साफ़ कर लिया था। तो ये हमारी साफ़ अच्छे से साफ़ वाफ करके हमने रखी थी। तो हमने धनिया ले ली है और हमने थोड़ा सा ले लिया है जीरा। तो धनिया और जीरा को हम अच्छे से कुटनी में कूट लेंगे। इसको हमें बिल्कुल पतला नहीं करना है, थोड़ा सा दरदरा सा रखना है। तो ये देखिए, अगर आपके पास सिलबट्टा है तो आप सिलबट्टे पर भी इसको दरदरा पीस सकती हैं। तो ये मैंने कुटनी में कूट लिया है। तो ये हमारा मसाला कूट गया है और हमने ली है थोड़ी सी कसूरी मेथी। ये हमने एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी भी ले ली है। और ये हम ले रहे हैं भुना हुआ धनिया और जीरा पाउडर, जिसमें हमने लाल मिर्ची भी पीस के रखी है। तो ये हमारा पिसा हुआ मसाला है। तो ये हम तैयार करके रख लेते हैं। जब हमें बनाना होता है तो हमें झंझट नहीं करना पड़ता है, हमारा पिसा पिसाया मसाला रेडी हो जाता है फ्रेंड्स। तो ये देखिए, हम ले रहे हैं लाल मिर्च समूची जो खड़ी होती है, उसको हमने टुकड़ों में काट तोड़ लिया है। तोड़ने के बाद हम तेल गरम करेंगे कढ़ाई में। तो हम सरसों का तेल ऐड कर रहे हैं, आप चाहें तो रिफाइंड तेल भी यूज़ कर सकती हैं। तो हम यहाँ पर रिफाइंड ऑयल ना यूज़ करके हम सरसों का तेल यूज़ करेंगे। और ये तेल जब हमारा गर्म होने लगेगा तो हम इसको पूरी कढ़ाई में अच्छे से फैला लेंगे ताकि हमारे आलू चिपके नहीं। तो इस तरह से हमें तेल को पूरी कढ़ाई में फैला लेना है। जब हमारा तेल पूरी कढ़ाई में फैल जाए तो उसके बाद हम इसमें जीरा और जो धनिया हमने कूट के कूटा था उसको हम डाल देंगे और अच्छे से भून लेंगे। तो ये देखिए, जीरा और धनिया हमारी अच्छे से भुन रही है। अब इसी में हम भून लेंगे। कसूरी मेथी भी इसी में हम भूनेंगे और जो हमने लाल मिर्ची तोड़ के रखी थी उसको भी हम इसी में डाल देंगे और भून लेंगे अच्छे से।
तो हमने सारे मसाले डाल दिए हैं और हम इनको अच्छे से भून लेंगे। इस मसाले से बहुत अच्छी सी खुशबू आनी शुरू हो गई है फ्रेंड्स। तो ये देखिए अभी थोड़ा सा हमारा मसाला अच्छे से नहीं भून पाया है तो अभी हमारी धनिया कच्ची है तो अभी हम इसको और अच्छे से भूनेंगे। तो इसी तरह आपको भून लेना है। कढ़ाई का आप गैस का फ्लेम मीडियम रखिएगा। जब आप आलू को डाल देंगे तो आपको अपनी गैस का फ्लेम हाई कर लेना है। तेज़ आंच पे हम आलू को फ्राई करेंगे। तो ये हमने गैस का फ्लेम बढ़ा लिया है और आलू अपने हम भून रहे हैं। तो आपको इसी तरह जल्दी जल्दी से चलाते रहना है। तो ये हमने कढ़ाई में अच्छी तरह से तेल फैला लिया था तो हमारे आलू चिपके नहीं हैं, अच्छे से फ्राई हो रहे हैं। जब हमारे आलू अच्छे से भुन जाएंगे उसके बाद हम इसमें डालेंगे नमक और मसाला। तो हमने जो धनिया और मिर्चा और जीरा का जो भुना हुआ मसाला तैयार किया था हम उसको डाल देंगे और स्वादानुसार हम नमक डालेंगे। नमक डालेंगे, थोड़ा सा हम आमचूर पाउडर भी डालेंगे। आमचूर को खटाई भी कहते हैं, तो हम पिसी खटाई ले रहे हैं, तो आप भी खटाई डाल दीजिए। खटाई डालने से चाट आलू का स्वाद बढ़ जाता है, खट्टे खट्टे से आलू लगते हैं हमारे, तो हम इसमें आमचूर भी डालेंगे। तो ये हमने नमक डाल दिया है। नमक अभी हमें थोड़ा सा कम लग रहा है, आलू के हिसाब से हमें लग रहा है कि नमक कम है, तो हम थोड़ा सा नमक इसमें और ऐड कर लेंगे। तो हमने थोड़ा सा नमक और ऐड कर लिया है और आमचूर का पाउडर डाल देंगे और इसको हम लगातार चलाते जाएंगे, चला चला के अच्छे से हम भून लेंगे। तो हमारी खटाई भी पड़ चुकी है। अब हम इसको अच्छे से भूनते रहेंगे। पाँच मिनट तक हम इसको लगातार यूं ही चला चला के भून भूनते रहेंगे। ये आलू खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। आप चाहें तो इसको सूखा खा सकते हैं, चाहें तो रोटी के साथ खाएं, चाहे तो पराठा के साथ खाएं। ये आलू बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। तो अगर आपके पास हरा धनिया है तो आप हरा धनिया भी डाल लीजिए। तो मेरे पास धनिया नहीं थी तो इसलिए हम धनिया नहीं डाल रहे हैं फ्रेंड्स। आप इसमें हरा धनिया भी डालिए। हरा धनिया डालेंगे तो इसका स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो हमारे पास नहीं थी तो हमने नहीं डाली है। तो आप देख रहे होंगे कि ये आलू हमारे देखने में कितने अच्छे लग रहे हैं और देखने में जो चीज़ अच्छी लगती है वो खाने में भी अच्छी लगती है फ्रेंड्स। तो आप देखिए, इसको आप कांटा चम्मच से भी खा सकते हैं, लकड़ी की सहायता से भी खा सकते हैं, जैसे आपका मन करे आप ऐसे खा सकते हैं। ये खाने में बहुत ही लाजवाब लगते हैं, इसका स्वाद बहुत अच्छा होता है फ्रेंड्स।